इस कहानी की शुरुआत में हमें दिखाते हैं Irrfan Khan को, जो कि कनाडा में रहते हैं और उनका नाम है पाई पटेल। और उनके पास एक राइटर आता है जो दो साल से एक किताब लिख रहा था और दो साल बाद उसे पता चलता है कि वो कुछ नहीं लिख पाया और उसने सब फाड़ के फेंक दिया। और उस राइटर को पाई पटेल के अंकल पाई पटेल के पास भेजते हैं कि उसके पास एक अच्छी सी कहानी है जिसे सुनकर तुम्हें भगवान पर भी विश्वास हो जाएगा। फिर पाई पटेल कहते हैं कि मैं ये तो नहीं कह सकता कि तुम्हें भगवान पर विश्वास हो जाएगा, पर मैं ये कहानी तुम्हें सुना सकता हूँ। अब आते हैं फ्लैशबैक में, जहाँ पाई पटेल बहुत छोटे होते हैं और उस वक्त उनका नाम पिसीन पटेल था, जो एक स्विमिंग पूल के नाम पे रखा गया था। पर इसी नाम की वजह से स्कूल के सारे बच्चे उसे पिसिंग पटेल कहते थे, जिससे तंग आकर उन्होंने अपना नाम पिसीन पटेल से पाई पटेल रख दिया था। पाई का जन्म पौंडुचेरी के एक हिंदू फैमिली में हुआ था, लेकिन पाई हर रिलीजन को मानते थे। वो चर्च भी जाते थे और नमाज भी पढ़ते थे और पूजा भी करते थे और इसमें उनकी माँ उन्हें बहुत सपोर्ट करती थी। वो कहती थी कि ये अपने सवालों के जवाब ढूंढ रहा है, लेकिन उनके फादर उनका सपोर्ट नहीं करते थे, बल्कि उन्हें कहते थे कि धर्म अंधकार है। पाई के फादर का वहाँ एक बहुत बड़ा ज़ू होता था जिसमें बहुत तरह तरह के और खूबसूरत जानवर थे, जिसमें एक बंगाल टाइगर भी था जिसका नाम रेडरिच पार्कर। एक्चुअली में जब ये छोटा था तो नदी किनारे पानी पीने आया था और जिस शिकारी ने उसे पकड़ा था उसका नाम था रिचर्ड पार्कर और उसने उस टाइगर का नाम रखा था थर्स्टी। पर जू में आते ही शिकारी का नाम थर्स्टी रखा गया और टाइगर का नाम रिचर्ड पार्कर। लेकिन पाई रिचर्ड पार्कर को अपने हाथ से मांस का टुकड़ा खिलाना चाहता था। तभी पाई के फादर आकर पाई को बचा लेते हैं और पाई को सबक सिखाने के लिए उस टाइगर के केज के बाहर एक बकरी को बांध देते हैं और टाइगर उसे बेरहमी से मार डालता है। उसे देख पाई बहुत डर जाता है और तब से रिचर्ड पार्कर के लिए उसकी सोच एकदम बदल जाती है। और अब कुछ समय बाद पाई सोलह साल का हो जाता है, तब उनकी मुलाकात आनंदी से होती है और उन्हें आनंदी से प्यार हो जाता है। पर एक दिन उनके फादर कहते हैं कि हम अब कनाडा शिफ्ट हो जाएंगे, क्योंकि उनका ज़ू जिस ज़मीन पे बना होता है वो ज़मीन उनकी नहीं होती है, बस जानवर उनके होते हैं। तो वो कहते हैं कि हम शिप से अपने जानवरों को नॉर्थन अमेरिका में बेच देंगे और फिर कनाडा शिफ्ट हो जाएंगे। तब पाई जाकर आनंदी से मिलते हैं। उसके बाद वो लोग शिप पर होते हैं। असल में पाई और उसकी माँ वेजिटेरियन होते हैं, पर उनके फादर और उनका छोटा भाई रवि नॉन वेजिटेरियन होते हैं। लेकिन शिप में नॉन वेज ना मिलने की वजह से उन्हें बहुत दिक्कत होती है, पर एडजस्ट हो जाता है। रात में शिप समुद्र के बीच में होता है और एक भयानक तूफान आ जाता है। पाई अपनी फैमिली को बचाना चाहता था, पर शिप के लोग उसे नीचे बोट में धक्का दे देते हैं। तभी एक ज़ेबरा शिप से नीचे बोट में गिर जाता है, जिसकी वजह से रस्सी टूट जाती है और बोट शिप से अलग हो जाता है। अब शिप में पाई और ज़ेबरा होते हैं। तूफान और भी ज़्यादा तेज़ हो जाता है। तभी पाई को लगता है कि समुद्र में कोई डूब रहा है।
और एयर ट्यूब फेंकता है और उसे खींचता है। जब वो पास आता है तो पाई देखता है कि वो रिचर्ड पार्कर है, पर उसके चढ़ते ही पाई बोट से नीचे कूद जाता है। थोड़ी देर में पानी में रहने के बाद उसको कोई भी रास्ता नहीं दिखता और वो वापस बोट में चढ़ जाता है, लेकिन वहाँ रिचर्ड पार्कर नहीं होता है। अब सुबह हो जाती है और पाई को बोट के ढके हुए पार्ट से हाइना निकलती हुई दिखती है जो पाई पर हमला करती है, पर वो स्टिक की हेल्प से उसे दूर भगाता रहता है। तभी उसे पानी में केले पर तैरता हुआ चिंपांजी दिखता है और पाई उसे भी स्टिक की हेल्प से बोट में ले आता है। अब जेबरा पाई और चिंपांजी के लिए तो बोट में खाना होता है, पर हाइना के लिए नहीं होता क्योंकि वो शिकार करती है। एक रात हाइना जेबरा को मारकर खा जाती है, जिससे बचने के लिए बोट के कोने पर एक डंडा निकला होता है और उसमें एक ट्यूब होती है जिसके सहारे पाई को रहना पड़ता है। अगली सुबह पाई उस ट्यूब को और स्टिक जोड़कर एक छोटी सी बोट बना लेता है, पर उस छोटी बोट को बड़ी बोट से बांधकर रखता है ताकि वो बोट अलग ना हो पाए। पाई ये बोट इसीलिए बनाता है कि अब बोट में सिर्फ तीन लोग बचे हैं, इसीलिए हाइना अब दूसरा शिकार करेगी। उसी वक्त हाइना बोट के ढके हुए पार्ट से निकलती है और चिंपांजी पर हमला कर देती है। चिंपांजी भी उसे एक हाथ मारकर नीचे गिरा देता है, जिसे देख पाई बहुत खुश हो जाता है, पर तभी हाइना दोबारा उस पर जंप करती है और चिंपांजी को भी मार देती है। पाई उसे बचाना चाहता था पर नहीं बचा सका। पाई को ये देखकर बहुत गुस्सा आता है और वो चाकू निकालकर हाइना से कहता है, आओ मुझसे लड़ो। तभी बोट के ढके हुए हिस्से से हाइना की जगह रिचर्ड पार्कर निकलता है और हाइना को मार देता है। वो पाई पर भी अटैक करने की कोशिश करता है, पर पाई अपनी छोटी बोट को लेकर पानी में कूद जाता है जो बड़ी बोट से कुछ ही दूर पर अटैच होती है, और वो दिन रात उसी छोटी बोट पर रहता है, नहीं तो रिचर्ड पार्कर उसे खा जाएगा। अब जब पाई को भूख लगती है तो उसे बड़ी बोट पर जाना ही पड़ता है और वो पीछे वाले बोट के हिस्से पर खड़ा होकर खा रहा था, तभी रिचर्ड पार्कर उस पर अटैक कर देता है, लेकिन पाई अपनी बोट पर भाग जाता है और जल्दी जल्दी अपनी बोट को उस बोट से दूर करने लगता है। उसके बाद बड़ी बोट में से पाई को खाने के अलावा एक बुक भी मिलती है जिसमें लिखा होता है कि अगर आप खो जाएं तो क्या करें। उसमें एक मैप भी होता है, पर पाई को मैप देखना नहीं आता था। अब पाई वो सब कुछ करता है जो उस बुक में लिखा होता है। पाई ईश्वर से ये भी दुआ करता है कि तुमने ही मुझे बनाया है, तुम ही सब कुछ हो और तुम ही मुझे बचाओगे। पाई समझ जाता है कि समुद्र में ज़्यादा दिन तक मेरी ये छोटी सी बोट नहीं चलने वाली, इसीलिए वो रिचर्ड पार्कर को ट्रेनिंग देने की कोशिश करता है, पर नाकामयाब हो जाता है क्योंकि बोट में रिचर्ड पार्कर के लिए खाने को कुछ भी नहीं होता है और उसे प्यास भी लगती है, इसीलिए पाई उसे बाल्टी से पानी पिलाता है और सीटी की हेल्प से उसे बात करने की कोशिश करता है, यानी कि उसे थॉट पहुंचाने की कोशिश करता है। अब पाई मछली पकड़ने की कोशिश करता है क्योंकि रिचर्ड पार्कर की भूख अगर आउट ऑफ कंट्रोल हो गई तो वो पानी में कूद कर उसे भी खा सकता है, पर पाई एक भी मछली नहीं पकड़ पाता और तब वैसा ही होता है जैसा उसने सोचा था। रिचर्ड पार्कर पानी में कूद जाता है और मछली पकड़ने की कोशिश करता है। जब उसके हाथ एक भी मछली नहीं आती है तो वो पाई की तरफ बढ़ता है, लेकिन पाई जल्दी से बड़ी बोट में चढ़ जाता है, पर रिचर्ड पार्कर बहुत कोशिश करने के बाद भी बोट पर नहीं चढ़ पाता है क्योंकि बोट काफ़ी ऊंची होती है। पर पाई उस छोटी सी बोट को भी ऊपर खींच लेता है जिस पर वो बैठा रहता है। उसके बाद पाई कुल्हाड़ी लेकर रिचर्ड पार्कर को मारने जाता है, पर छोड़ देता है। उसके बाद वो ट्यूब की हेल्प से रिचर्ड पार्कर को ऊपर खींच लेता है। अब पाई रिचर्ड पार्कर को तो ऊपर ले आता है, पर उसकी भूख का क्या? पाई तो बिस्किट खा लेता है, पर वो तो अभी भी भूखा है। उसके बाद पाई एक बड़ी सी मछली पकड़ता है जिसे वो कुल्हाड़ी से मार देता है और उस मछली को देखकर बहुत रोने लगता है क्योंकि वो शाकाहारी है और इसके सख्त खिलाफ है। वो भगवान का शुक्रिया अदा करता है और वो मछली रिचर्ड पार्कर को दे देता है। अब रात हो जाती है और एक वेल आकर उसकी बोट के पास जंप लगाती है, जिससे उसकी बोट उलट पुलट हो जाती है और उसका सारा खाना सब पानी में बह जाता है। वो वापस बोट में चढ़ जाता है। अगली सुबह वो बोट में कुछ ढूंढ रहा होता है, तभी रिचर्ड पार्कर अंदर से निकलता है। उसी वक्त पाई के पास एक मछली गिरी होती है। वो उसे रिचर्ड पार्कर के मुंह में फेंकते हुए कहता है, ये तुम्हारे लिए है। पर वो मछली उड़ने वाली होती है और उड़कर पानी में चली जाती है। तभी एक मछलियों का झुंड उड़ते हुए उनकी तरफ आता है, जिससे उनकी बोट में बहुत सारी मछलियाँ गिर जाती हैं और उन्हीं छोटी मछलियों को खाने के लिए एक बड़ी मछली कूदती है, लेकिन वो भी बोट में ही गिर जाती है। और जैसे ही रिचर्ड पार्कर बड़ी मछली को खाने वाला होता है कि पाई उसे कुल्हाड़ी दिखाकर कहता है कि ये मेरी है और रिचर्ड पार्कर पीछे हट जाता है। पाई के पास खाने के लिए कुछ नहीं होता है, इसीलिए वो मछलियाँ खाने लगता है। अब पाई रिचर्ड पार्कर को कंट्रोल करने की कोशिश करता है और काफ़ी हद तक वो कंट्रोल हो जाता है, लेकिन पाई अभी भी बोर्ड पर कंफर्टेबल नहीं रहता है इस क्योंकि रिचर्ड पार्कर का कोई भरोसा नहीं है कि वो कब ऊपर आ जाए। तभी एक दिन बहुत भयानक तूफान आता है जिसमें दोनों की हालत ख़राब हो जाती है और पाई की छोटी बोट भी समुद्र में बह जाती है। अब पाई के पास रिचर्ड पार्कर के साथ रहने के अलावा कोई रास्ता नहीं बचता है और धीरे धीरे दोनों की हालत बहुत ख़राब होने लगती है। पाई रिचर्ड पार्कर के सर को अपने पैरों पर रखता है और रोते हुए कहता है, हम मर रहे हैं। तभी अगले दिन जब उनकी आंख खुलती है तो वो एक आइलैंड पर होते हैं। पाई आइलैंड पर कुछ सब्जियां खाकर आगे बढ़ता है जहां बहुत सारे नेवले होते हैं जिन्हें रिचर्ड पार्कर खाकर अपनी भूख मिटाता है। उसके बाद पाई झील के मीठे पानी में नहाता है, लेकिन जब रात को वो पेड़ पर सोने का जुगाड़ करता है तभी सारे नेवले भी पेड़ पर चढ़ जाते हैं और रिचर्ड पार्कर बोट में चला जाता है। उसी पेड़ पर एक फल लटका होता है जिसे पाई तोड़ता है तो उसमें एक दांत दिखता है, जिससे पाई समझ जाता है कि ये आदमखोर आइलैंड है और नीचे जो झील की मछलियाँ होती हैं वो पानी में एसिड होने की वजह से मर जाती हैं। यानी रात होते ही सारी चीज़ें जहरीली हो जाती हैं, इसी वजह से नेवले भी पेड़ पर चढ़ जाते हैं। और रिचर्ड पार्कर बोट में अगली सुबह पाई अपने साथ बहुत सारी सब्जियां, पानी और रिचर्ड पार्कर के लिए मरे हुए नेवले बोट में रख देता है, क्योंकि उसे अब इस आइलैंड से जाना था। उसके बाद पाई ज़ोर से सीटी बजाकर रिचर्ड पार्कर को बुलाता है और रिचर्ड पार्कर दौड़ते हुए आता है। अगर वो रिचर्ड पार्कर को छोड़ देता है उस आइलैंड पर तो वो मर जाता, इसीलिए उसे वो अपने साथ ले जाने की सोचता है। उसके बाद वो लोग एक लंबा सफ़र तय करते हैं। अब फाइनली वो मैक्सिको के बीच पर पहुंच जाते हैं। रिचर्ड पार्कर दौड़कर जंगल की तरफ भागता है, पर पाई वहीं रेत पर पड़ा होता है और सोचता है कि रिचर्ड पार्कर पलट कर ज़रूर देखेगा, पर वो नहीं देखता है। इस बात पर पाई को बहुत बुरा लगता है और वो बच्चों की तरह रोने लगता है। तभी कुछ लोग उसे उठाकर ले जाते हैं। अब आती है मूवी फ्लैशबैक से प्रेजेंट में, जहां पाई उस राइटर से कहते हैं कि इस सफ़र में ईश्वर हर पल मेरे साथ थे, उन्होंने मुझे बोर्ड पर मछली दी खाने को, अगर मैं हार मान जाता तो, तो शायद आज जिंदा नहीं होता।
अपने विश्वास और ईश्वर के साथ की वजह से मैं आइलैंड पर पहुंचा जहां मैंने आराम किया। उसके बाद अगर मैं वो दांत वाला फल खा लेता तो शायद आज मैं जिंदा नहीं होता, और अगर रिचर्ड पार्कर नहीं होता तो मैं जीने की उम्मीद बोट में ही छोड़ देता। इसीलिए मुझे रिचर्ड पार्कर को शुक्रिया कहना था। अब सब ठीक है, पर जब मैं हॉस्पिटल में था तो दो लोग आए मेरी कहानी को शूट करने के लिए, लेकिन जो मैंने सच बताया उन पे उनको यकीन नहीं आया और उन्होंने कहा कुछ ऐसा बताओ जिससे लोगों को सुनने में अच्छा लगे। तो मैंने एक मनगढ़ंत कहानी सुना दी। अब पाई उस राइटर से कहते हैं कि तुम्हें कौन सी कहानी अच्छी लगी दोनों में से, तो राइटर कहता है पहली वाली। तब पाई कहते हैं थैंक यू। फिर राइटर कहता है कि आप मुझे इस कहानी को लिखने देंगे? तो पाई कहते हैं क्यों नहीं, मामा जी ने इसीलिए तो आपको यहाँ भेजा है। उसके बाद पाई की फैमिली वहाँ आ जाती है। फिर पाई उनको अपनी फैमिली से मिलवाता है क्योंकि अब पाई की शादी हो चुकी थी और उनकी एक बेटी और एक बेटा था। हालांकि पाई ने उस हादसे में अपनी पूरी फैमिली को खो दिया था। इसके बाद ये मूवी यहीं पर ख़त्म हो जाती है।
Fearless.